नमस्कार दोस्तों, कहानियों की श्रृंखला में आज सुनेंगे sunitajainkikahani parvatijabroyegi। लेकिन उससे पहले मेरा आपसे विनम्र अनुरोध है कि अगर मेरे द्वारा सुनाई हुई kahaniyan आपको अच्छी लगती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें और अपने दोस्तों और परिचितों में शेयर भी करें। बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। आज सुनिए parvatijabroyegi। सिगरेट का पैकेट जेब से निकालते हुए उसकी उंगलियां अंगूठी की डिबिया से टकरा गईं और जेब में ही ठिठक गईं। सोनिया की कार बाईं ओर मुड़कर ओझल हो चुकी थी। शाम के घिरते अंधकार में शिकागो की भीमकाय धुंधली कलसाई इमारतों के साये में दबा वह एकाएक थका सा हो गया। पोर पोर में थकावट ऐसे रिस आई कि खड़ा होना दूभर हो गया। पैर घसीटता वह इंटरनेशनल हाउस की सीढ़ियां चढ़ने लगा। हेलो, किसी ने कहा। हेलो, बिना देखे ही उसने जवाब दिया। सोने की सादा अंगूठी अभी जो सोनिया पसंद कर गई थी उसकी जेब में थी। परसों वह उसे पहन लेगी, परसों वह उसे पहना देगा। शर्मा सामने से आ रहा था। वह कतराकर अपने कमरे की तरफ बढ़ गया। साला, उसके मुंह में एक शब्द उभरा। उसे देखते ही शर्मा की आंखों में जो एक घिनौना वासना भरा प्रश्न उभर आता है उसे वह सहन नहीं कर पाता और कुछ कह भी तो नहीं पाता। शर्मा की मिचमिची आंखें और युवावस्था के मुहासों के दागों से भरे चेहरे पर वह प्रश्न लपलपाता रहता है। पहले वह मिलते ही कंधे पर हाथ मारकर पूछता था, है ना गोरी चमड़ी कमाल की चीज, दोस्त तू बड़ा किस्मत वाला है, आते ही बढ़िया माल हाथ लगा है, यहाँ चार साल में सब घिसी पिटी। तब भी उसका मन होता शर्मा का मुंह नोच ले, आंख निकाल ले, पर वह खिसिया कर रह जाता। कभी सोनिया पर झल्लाता कि क्यों ऐसे सबके सामने उससे सटकर चलती है, सटकर बैठती है, पर अब शर्मा कुछ नहीं कहता। सोनिया उसकी वागदत्ता है, पर घिनौना जिज्ञासा भरा भाव वहां बन आता है सदा। है ना मजे। बॉब के अंधेरे कमरे के सामने से गुजरते एकाएक उसके पैर लड़खड़ा आए। अंधेरे में दो मृत फूली आंखें उभर आईं। सारा शरीर कांप उठा। मंगलवार को जब बहुत खटखटाने पर भी बॉब ने किवाड़ नहीं खोला था, तब पुलिस ने आकर दरवाजा तोड़ा था और कॉरिडोर में खड़ी उत्सुक भीड़ को कुर्सी पर सीधे बैठे सामने देखते बॉब की आंखें दिखाई दी थीं। फिर कुर्सी के दोनों ओर जमीन पर सूखे रक्त का कत्थई सा ढेर।
जल्दी जल्दी वह कमरा पार कर अपने कमरे में आ गया, मानो बॉब उसका पीछा कर रहा हो। इसे ही भूत प्रेत का डर कहते हैं क्या? उसने हंसना चाहा। एक सूखी खोखली फटी सी आवाज खाली कमरे में भर गई। बत्ती जलाए बिना ही वह पलंग पर लेट गया। आजकल छुट्टियां हैं। इंटरनेशनल हाउस में बहुत थोड़े लड़के हैं। बाकी लोग घूमने गए हैं या इधर उधर नौकरी पर। उसके कमरे में रहने वाला मद्रासी लड़का भी नियाग्रा गया है। सब ओर शांत चुप्पी है। आज किसी हिंदुस्तानी ने चोरी से कमरे में हलवा भूना है शायद। हवा में घी आटे की भारी गमक अभी है, वैसी ही जैसी उसके कमरे में शादी के बाद कितने ही दिनों तक भरी रही थी। माँ ने बची खुची मिठाई कनस्तरों और टोकरों में भरकर उसके ही कमरे में रखवा दी थी और वह तब तक वहीं पड़ी रही थी जब तक कि झल्लाकर एक दिन उसने उन्हें छत पर नहीं डलवा दिया था। धर्मपुरे की वह दो कमरों की ऊपरी मंजिल जिसमें वे रहते थे, माँ, पिताजी, कम्मो, विम्मो, मन्नो, स्वयं वह और पार्वती। कम्मो, जरा उसे भेजना तो। कमरे में खाने की थाली लेकर आई कम्मो से उसने कहा था। वह भाभी तो। सांवली कम्मो होंठ काटती नीचे उतर गई थी। हाथ का हैंगर पलंग पर फेंकते वह बेहद झुंझला गया था। वह अलग है। कम्मो का आधा वाक्य बेढंगा मुंह बना उसने पूरा कर दिया था। नीचे किसी कोने में टाट पर गठरी बनी पड़ी होगी। अखबार पर रख खाना खाएगी और मिट्टी के बर्तन पर पानी पिएगी, जाहिल। उसने दांत पीसे थे। जाने पार्वती पर, घर पर, माँ की छुआछूत पर, या कि सारे धर्मपुरे पर, सारी दिल्ली, सारे समाज पर। धर्मपुरे से उसे नफरत थी, सख्त नफरत। गली में पैर रखते ही नाक पर रुमाल रख वह सिकुड़ा सिकुड़ा गंदगी और खिड़कियों से फेंके गए कूड़े से बचता, आवारा गाय भैंसों से कतराता चलता था। यहीं वह पैदा हुआ था, यहीं खेला था, पर हर दिन के साथ उसकी घृणा यहाँ के लिए बढ़ती जाती थी। छत पर बैठा वह मोटी मोटी किताबें लैंप के प्रकाश में पढ़ता, माँ की कराहट और पिताजी की दमा खांसी को सुना करता। लोहे के जाल के नीचे रसोई पर से आती जाती तीनों बहनों के युवा शरीर और पीले चेहरे उसे जहर से लगते थे। कभी सीधे मुंह वह उनसे बोलता नहीं था। बेचारी सहमी रहती थी उससे। वह चाहता था कि वे पढ़ें, कुछ करें, घर में खाली ना पड़ी रहें, सबको टीबी हो जाएगी। टीबी, उसका मन चिल्लाता, पर कहाँ जाएं वे?
गली में आवारा गुंडे हर पनवाड़ी के यहाँ जमघट लगाए रहते हैं। उनके छज्जे की ओर मुंह कर सीटियां बजाते हैं, पान से रंगे होठों पर जीभ फेरते हैं। किस किस से लड़े वह, लड़ने लायक हो भी तो। नाली के गंदे कीड़े, और मेज पर मुक्का दे मारता। सच ही तीनों को टीबी हो जाएगी। और एमएससी में पढ़ने वाले उसने उस मोटे मारवाड़ी की चार फुट आठ इंच की अनपढ़ दुबली लड़की से बिना चूं चरा किए ब्याह की हाँ भर दी थी। मन्नो और बिम्मो दोनों का ब्याह एक सप्ताह के आगे पीछे हो गया था। एक का खेकड़ा, दूसरी का रिवाड़ी। माँ खुश नहीं थी। गांव में लड़कियां जाएं और वह भी देहातियों के यहाँ। शहर में क्या बाबू लड़के नहीं थे? थे तो, किंतु ये भी सब गंदी गली कूचा मालीवाड़ी में रहते थे, जहां कबूतर और इंसान, बदबू और धुआं साथ साथ पनपते हैं, जहां पाखानों का मल कठपुतले सिर पर ढोते हैं, जहां टीबी के कीटाणु सांसों में जीते हैं। नहीं, मन्नो और बिम्मो साफ हवा में रहेंगी, गंदगी भरे इस वातावरण से दूर। करवट बदलते उसे लगा पार्वती वहीं कमरे में धरती पर लाल दुशाले में लिपटी पड़ी है। पसीने से और घूंघट से फैली बिंदी, रोने से सूजी आंखें, पपड़ाए होंठ, मेहंदी की बासी गंध भरी हथेली, जिसमें सैकड़ों पतली आड़ी तिरछी लाइनें खींची थी, और सुबकियों में उठता गिरता पार्वती का वक्ष। पार्वती, अरे उमा ही हो जाता नाम। कॉलेज में साथ पढ़ती थी। विभा, रचना, अर्चना, संध्या, निशा, घर में पार्वती। पारो भी तो कैसे कहे। विमल राय प्रोडक्शन की पारो, कहाँ वह सुमित्रा सेन और कहाँ यह। नहीं, पार्वती पार्वती ही थी, फिर नाम लेना ही कब होता था। वह बोलती जो नहीं थी। हाँ जी, किया करती थी। शुरू में तो वह भी नहीं। हाथ लगाया तो रो पड़ी। बड़ी खीज होती थी उसे कभी कभी। पहले दिन शादी के छह रोज बाद जब उसे अपने कमरे में बैठा पाया था तो थोड़ा अचकचाया था। यह नहीं कि वह विवाह में उसे विदा करा लाकर भूल गया था, सिर्फ उसे विशेष उत्सुकता नहीं थी। इस घर में माँ के नियम बंधन थे। वधू उसकी हुई तो क्या, जब माँ ठीक समझेगी उसे भेजेंगी। पर बाद में लगा कि पार्वती खुद ही आई नहीं होगी, रोई होगी। घूंघट उलटते ना उलटते उसकी डर से घिघी बंध गई थी। वह बाघ था क्या?
वह जो अंग्रेजी के बहुत उपन्यास पढ़ता था, अंग्रेजी की फिल्में देखता था कि सही सही चुंबन कैसे किया जाता है, उसकी सब सेक्स नॉलेज रखी रह गई थी। पार्वती ने शायद इस विषय में कभी सुना ही नहीं था। सुना था तो जाने क्या। घुटनों में मुंह छिपाया कि जो उठता नहीं था, अकड़ता ही जाता था। थक कर वह पलंग पर सो गया था। पार्वती वहीं गठरी बनी बैठी रही थी। कितना समझाने बुलाने पर भी नहीं आई थी। लेटे लेटे उसके शरीर में वही दोपहर वाली बिजली कौंधने लगी, वही उबाल, सोनिया के पसीने और सेंट की मिली जुली गंध, गंध की जो पहले पहल उसने बीच पार्टी के अवसर पर अनुभव की थी। तब भी वह धूप से ओट किए अनमना सा लेटा था। धर्मपुरा की ही सोचता, माँ के, कम्मों के, शायद पार्वती के संबंध में सोचता सा। वह उसके करीब रेत में पसर कर बैठ गई थी। तुम क्या सोच रहे हो? मुंह से सिगरेट निकालकर वह उठ बैठा था, परेशान सा। कुछ नहीं, कुछ नहीं। क्या सुनहरा दिन है, थोड़ा तैरोगे? मैं मैं तो तैर नहीं सकता। अरे अच्छा, मैं तैर आऊं, बड़ी गर्मी है। उसके पास ही खड़े हो उसने एक झटके से जिपर खोल अपनी पतली सूती फ्रॉक उतार दी थी। नीचे वह लाल सफ़ेद धारी का बेदिंग सूट पहने थी। लाल रंग में उसका गोरा जिस्म कौंध गया था और वह पानी में उतर गई थी। पानी को चीरते उसके पैरों के तलवों को वह देखता रह गया था। सोनिया, पिछले साल उसने अपने पति को तलाक दिया था, कारण कि आपस में बनी नहीं। अब वह एक ऑफिस में काम करती है। विदेशी विद्यार्थी उसे बहुत अच्छे लगते हैं। इसी से इंटरनेशनल हाउस में उसकी शामें बीतती हैं। टेलीविज़न या फिल्म देखने से तो किसी विदेशी दुनिया के बारे में बातचीत करना अच्छा है, ज्ञान बढ़ता है। उसने कहा था, हिंदुस्तानी मेरे फेवरेट हैं, भारत को मैं अच्छा मानती हूँ, कभी जाने का भी मन है वहाँ। पर हिंदुस्तानी लड़कों में, बुरा नहीं मानना, कुछ लड़कों में मैंने देखा है एक खराब आदत है कि हम लोगों को सस्ता या बाजारू मानते हैं। उनमें उनमें महिलाओं के लिए विशेष आदर नहीं है। कुछ की ही बात है, शेष सब बहुत सीधे, बहुत ही भोले प्यारे होते हैं, बच्चों की तरह। सोनिया के दांत बड़े साफ सुथरे थे, उसकी हंसी उन्मादक।
इस एकाकीपन में सोनिया जैसे उसका आसरा हो गई थी। छुट्टी के दिन वे सारे शिकागो में घूमते, सोनिया की छोटी सफ़ेद कार में। एक दिन उसने उसका हाथ दबाकर धीरे से कहा था, तुम बहुत अच्छे हो मनी। नाम मनींद्र है, यहाँ सब मनी बुलाते हैं। मनींद्र कोई कह ही नहीं पाता। फिर सोनिया ने घर पर बुलाया था। कितनी बार शनिवार दोपहर का भोजन अपने यहाँ कराया था। तुम्हें जब अकेला लगे फोन कर दिया करो, मैं लेने आ जाऊंगी। हर व्यक्ति को दूसरे की जरूरत होती है मनी। मेरा भी तो मन उचाट हो जाता है अक्सर। सोनिया ने उस दिन उसे अमरीकी नृत्य सिखाना चाहा था। अजब हुड़दंग नृत्य था। वह हंसते हंसते बैठ गया। नहीं बाबा, मुझसे नहीं होगा। अच्छा आओ, एक पुराना डांस सिखाऊं। देखो ऐसे धीरे धीरे। उससे कुछ नहीं सुना गया। सोनिया की कमर को घेरे हाथ पर त्वचा के स्पर्श का भान तीव्रतर होता जाता था। उसके सीने से सटे सोनिया के वक्ष की चुभन और तीखी। उसने एक भी स्टेप नहीं सीखा तो हंसकर वह उसके गले में बांह लटकाकर झूल गई थी और माथे से माथा सटा लिया था। दोनों की सांसें एक दूसरे के मुंह को गर्मा गई थीं। होठों पर इंच भर फासला था। अरे बुद्धू प्रिय! नहीं, सोनिया ने नहीं बरचा, न चुंबन को न उसके हाथों को। सिर्फ उसने आंखें बंद कर ली थीं। सांसें उसकी बिंधे पशु की हुंकार सी हो गई थीं और मनी की जकड़ में उसका शरीर कितनी ही देर तड़पता रह गया था। बहुत देर बाद उसने आंखें खोली थी। मनी का माथा अपने वक्ष में छिपाकर वह बोली, you silly, I have wanted you for so long. अजीब मस्त लड़की सोनिया। उसने कभी नहीं रोका, ना उस दिन, उसके बाद, आज तक भी नहीं। ना कोई वायदे करवाए, ना वचन लिए, ना ही रोनी भावुकता भरी बातें की। एक तथ्य की स्वीकारोक्ति की तरह वह कहती, मनी आई लव यू। पिछले सप्ताह भी उसी तथ्य की स्वीकारोक्ति के स्वर में उसने कहा था, मनी मुझे गर्व है। नहीं, वह रोई झींकी नहीं, उसने कुछ धमकी नहीं दी, सिर्फ उसके माथे पर थोड़ी चिंता की सलवटें उभर आई थीं और उसकी उंगलियां मनी की पकड़ में कांप रही थीं। तुम चिंता मत करो, तुम मेरे प्रति किसी तरह बाध्य नहीं हो। मैं आर्थिक रूप से स्वतंत्र हूँ, जैसे भी होगा निभा लूंगी। यू सिली। मनी ने जब विवाह की बात कही तब ही वह रोई थी, कृतज्ञता से, मुक्ति से भरकर। पर तुम सचमुच चाहते हो क्या? हाँ सोनिया, हाँ।
शर्मा ने एक बार कहा था, दोस्त, यहाँ जरा बचकर चलना। ये लोग इस्तेमाल के लिए हैं, बांधने को नहीं। पकड़ाई में आ गए तो बंध जाओगे, फिर छुट्टी नहीं। रस्तोगी इसी चक्कर में फंसा बेचारा, क्रिस भी। सोनिया, हम इसी सप्ताह रजिस्ट्री करवा लें? एकदम? इतनी जल्दी क्या है? नहीं, इसी सप्ताह। हाँ, उसे जल्दी थी। शर्मा की विजय वह नहीं होने देगा। किसी को पता चलने से पहले वह विवाह कर लेगा। फिर उसे उस धर्मपुरा में नाली के कीड़े सी ज़िंदगी में लौटना ही कब है? लौटेगा भी कैसे और क्यों? साइंटिस्ट पूल में बहुत होगा, चार सौ की नौकरी मिल जाएगी। उतने में रिटायर्ड पिता बीमार माँ को लेकर कहाँ रह सकेगा दिल्ली में? यहाँ से दस हज़ार रुपए कम्मों के ब्याह को भेज चुका है। दो ढाई सौ रुपया महीना तो यूँ ही भेज देता है। कमरे में सिगरेट का धुआँ भर गया था। हलवे की गंध से उसे मिचली होने लगी। उठा कि कुछ खा लिया जाए। डिनर तो नहीं मिलेगा अब। कॉफ़ी केक ही सही। बॉब का कमरा वैसे ही बंद था। कई अफवाहें उठी थी कि उसकी प्रोफेसर से अनबन हो गई थी। उसने आत्महत्या कर ली, क्योंकि एक्सपेरिमेंट सफल नहीं हो रहा था। वह मेंटली डिस्टर्ब्ड था। बॉब बहुत मेधावी था वह लड़का। आँखों पर मोटा चश्मा चढ़ाए वह कुछ ना कुछ करता रहता था हरदम। किसी ने कहा उसका ब्रेकडाउन हो गया ओवरवर्क से। कैफेटेरिया अब तक खाली हो गया था। एक काली लड़की मेजों की सफ़ाई में लगी थी। कॉफ़ी और केक ले वह एक कोने में जा बैठा। भूख थी पर खाना दूभर हो रहा था। वह अमेरिका जाएगा सुनकर पार्वती ने तुलसी का चौरा छत पर अपने कमरे के बाहर लीपा था। छत की यह बरसाती उन दोनों का कमरा थी। ऊपर टीन की टाड़ में घर का फालतू सामान भरा था। गद्दे रजाई जो मेहमानों के लिए बनाए गए थे। फालतू बर्तन, पुराना चरखा, गरम कपड़े, दिवाली की हट्टी, खिलौने। वह ठीक से जाए और ठीक से लौटे, इसी से पार्वती तुलसी के नीचे दीपक जलाती थी, पूजा व्रत करती थी और आने के समय वह उसे देख भी नहीं पाया। वह अलग थी तीन दिन को। उन फालतू दो ढाई सौ रुपयों को भी उसे अपने हाथ से सौंप नहीं सका जो सब खर्चे के बाद उसके पास बच रहे थे। उसके संदूक में ऊपर रखकर चला आया था। नहीं, उसे पार्वती से प्यार नहीं था। उस अनडेवलप्ड लड़की से भला किसे प्यार हो सकता था। कॉफ़ी के कड़वे घूंट निगलता वह सामने बैठी बॉब की गर्लफ्रेंड सूजी को बॉब के पक्के दोस्त जॉर्ज के साथ बातें करते देखता रहा।
दफन के समय भी वे दोनों साथ साथ खड़े थे। जब सूजी रोई थी तो जॉर्ज के कंधे पर सिर रखकर, किंतु parvatijabroyegi तो तो किसका कंधा होगा? तो ये थी कहानी। कहानी आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं।